Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. प्यारे बच्चों, अगर आप कक्षा आठ में स्टडी कर रहे हैं, चाहे परिषदीय उच्च प्राथमिक विद्यालय हो, चाहे सहायता द्वारा मान्यता प्राप्त वित्त पोषित विद्यालय है, वहाँ पे अगर आप कक्षा आठ के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी इंतजार कर रही है। आप राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा को जरूर भरें। इस परीक्षा में कैसे फॉर्म भरे जाने हैं, क्या-क्या शर्तें हैं, क्या-क्या पात्रता है, इसी वीडियो में हम पूरा का पूरा आपको बताने जा रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आते हैं, बिना देर किए वीडियो की शुरुआत करते हैं। राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा वर्ष 2023-24, खास तौर पे बात करें कक्षा आठ में अध्ययनरत छात्र छात्रा ध्यान दें। ये जो परीक्षा है इसमें प्यारे बच्चों आपको एक हज़ार रुपये प्रतिमाह मिलते हैं और ये कक्षा नौ से लेके बारह तक पूरा मिलता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि इसका उद्देश्य क्या है इस परीक्षा का, निर्बल आय के प्रतिभाशाली बच्चों को आर्थिक सहायता प्रदान करना, आर्थिक रूप से निर्बल एवं प्रतिभावान बच्चों के कक्षा आठ के बाद विद्यालय छोड़ने की प्रवृत्ति पर रोक लगाना, आगे की शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करना। अब राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा वर्ष 2023-24 हेतु अर्हता क्या है, यानी योग्यता क्या है। इसकी प्यारे बच्चों योग्यता ये है कि शैक्षिक सत्र वर्ष 2021-22 यानी इससे पहले का जो वर्ष है उसमें आपने कक्षा सात की परीक्षा न्यूनतम पचपन प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण किया हो। ऐसे छात्र या छात्राएँ जो सत्र 2022-23 में किसी भी राज्य के राजकीय या अशासकीय या सहायता प्राप्त या स्थानीय निकाय के विद्यालयों में कक्षा आठ में अध्ययनरत हैं, यानी अध्ययन कर रहे हैं, ऐसे छात्र छात्राएँ जिनके अभिभावकों की वार्षिक आय सभी स्रोतों से तीन लाख पचास हजार रुपये से अधिक ना हो। ये महत्वपूर्ण बात है। पहली तो आप अभी कक्षा आठ में पढ़ रहे हो, इससे पहले का वर्ष 2021-22 में आपने कक्षा सात उत्तीर्ण किया हो पचपन परसेंट अंकों के साथ, और आपके जो अभिभावक हैं उनकी जो वार्षिक आय सभी स्रोतों से तीन लाख पचास हज़ार से अधिक नहीं होनी चाहिए। आवेदन की तिथि, आवेदन करने की तिथि आप उनतीस अगस्त वर्ष 2022 यानी इसी उनतीस अगस्त जो कल अभी बीता है, कल से शुरू हो गया है आवेदन की प्रक्रिया, और 24 सितंबर 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं। अब जब आप फॉर्म भरेंगे तो कुछ कागज़ आपके लिए ज़रूरी है।
अभ्यर्थी का आधार कार्ड यानी जो भी बच्चा है उसका आधार कार्ड ज़रूरी है, जाति प्रमाण पत्र ज़रूरी है, अभ्यर्थी के पिता का आय प्रमाण पत्र एवं कक्षा सात का आपका अंक प्रमाण पत्र, इतनी चीज़ आवश्यक कागजात में आते हैं। तो राष्ट्रीय आयोग जो परीक्षा है, परीक्षा के लिए अंक, समयावधि एवं प्रश्न पत्र का प्रारूप क्या है? इसमें जो प्रश्न पत्र आएंगे वो सामान्य मानसिक योग्यता परीक्षा 90 प्रश्न 90 मिनट, शैक्षिक अभिरुचि परीक्षण 90 प्रश्न के लिए 90 मिनट और चुनौतीग्रस्त अभ्यर्थियों के लिए उपरोक्त दोनों विषयों में 30-30 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। अब इसमें छात्रवृत्ति राशि कितनी मिलनी है? मेरिट के आधार पर चयनित छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति के रूप में एक हज़ार रुपये प्रति माह की दर से बारह हज़ार रुपये वार्षिक यानी चार वर्षों में कुल अड़तालीस हज़ार छात्रवृत्ति प्रस्तावित है। उत्तीर्ण करने वाले छात्र छात्राओं को कक्षा नौ से बारह तक ये छात्रवृत्ति प्रदान की जाएगी। अब किस वेबसाइट पे आपको अप्लाई ऑनलाइन करना है तो W W W dot E N T data dot C O dot I N पर ऑनलाइन आवेदन करना है। जब आप W W W dot E N T data dot C O dot I N पर विजिट करेंगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस खुलेगा। राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना परीक्षा वर्ष 2023-24 कक्षा आठ में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के लिए, अभ्यर्थियों के लिए। तो अभ्यर्थी का नाम आएगा दोस्तों, सबसे पहले पूछा जाएगा नाम, कुमार या श्रीमान आदि न लिखें तो पहले नाम लिखना होगा, फिर जन्म तिथि यानी अंकों में, फिर जन्म तिथि शब्दों में। पिता का नाम रहेगा श्री प्रोफेसर डॉक्टर आदि न लिखें, माता का नाम श्रीमती प्रोफेसर डॉक्टर आदि न लिखें, यानी नाम के पहले ना तो आपको श्री लगाना है, पिता के ना तो प्रोफेसर लिखना है ना डॉक्टर लिखना है, ऐसे ही माता के नाम के पहले श्रीमती प्रोफेसर डॉक्टर आदि आपको नहीं लिखना है। आगे चलते हैं। लिंग यानी बच्चा अगर बॉय है तो उसको पुरुष, और अगर गर्ल है तो उसको दोस्तों क्या करने हैं, अगर गर्ल है तो उनको क्या करने हैं, फीमेल के आगे टिक करने हैं। अभ्यर्थी का निवास अगर ग्रामीण क्षेत्र का बच्चा है तो रूरल, शहरी क्षेत्र का बच्चा है तो अर्बन। आगे चलते हैं। जाति यानी आरक्षण क्या है आपकी, अगर सामान्य वर्ग के से हैं तो जनरल कैटेगरी, अनुसूचित जात शेड्यूल कास्ट है एससी तो एससी के आगे, अनुसूचित जनजाति शेड्यूल ट्राइब हैं तो शेड्यूल ट्राइब, और अन्य पिछड़ा वर्ग यानी अदर बैकवर्ड क्लास से हैं तो अदर बैकवर्ड क्लास। अब शारीरिक रूप से चुनौतीग्रस्त हैं, अगर आप फिजिकली किसी भी प्रकार का शरीर में दोष है तो चलन क्रिया अगर दोष है तो चलन क्रिया चलने में, श्रवण यानी सुनने में दोष है तो सुनने में, मंद दृष्टि यानी आँख से ठीक से दिखाई नहीं देता तो मंद दृष्टि, अगर ऐसा कुछ नहीं है तो कोई नहीं।
स्वतंत्रता सेनानी आश्रित हैं, फ्रीडम फाइटर कोटे से हैं, हाँ, अगर हैं तो हाँ, नहीं है तो नहीं। पत्र व्यवहार का पता अपना अथवा पिता का नाम नहीं लिखना है आपको, आपको ना तो खुद का नाम लिखना है ना ही पिता का नाम, जो आपका एड्रेस है, जहाँ का एड्रेस है उसे लिखना है। फिर मोबाइल नंबर आपको देना है, लैंडलाइन नंबर अगर हो तो दे दें, ना हो तो देने की ज़रूरत नहीं है। ईमेल आईडी भी आपको देनी है। आगे चलते हैं दोस्तों। संस्था का नाम जहां अभ्यर्थी कक्षा आठ में पढ़ रहा हो, अध्ययनरत है, जिस संस्था में आप पढ़ रहे हैं उस संस्था का नाम लिखें। और संस्था कैसी है, यानी राजकीय है, यानी जीआईसी यानी गवर्नमेंट इंटर कॉलेज वगैरह है, या स्थानीय निकाय यानी उच्च प्राथमिक विद्यालय है, परिषदीय या अशासकीय सहायता प्राप्त है, तो प्यारे बच्चों आपको इससे लिखना है। ये ज़रूरी है कि या तो संस्था राजकीय है या स्थानीय निकाय की है या अशासकीय है तो ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। यानी अशासकीय है, आ, कोई निजी विद्यालय है लेकिन गवर्नमेंट से उसको एड मिलती है, एडेड है, गवर्नमेंट एडेड है। विद्यालय जिस क्षेत्र में हो, ग्रामीण क्षेत्र में है तो ग्रामीण क्षेत्र, शहरी क्षेत्र है तो शहरी क्षेत्र। माता पिता अभिभावक की वार्षिक आय, जो भी वार्षिक आय है तीन लाख पचास हज़ार से कम होनी चाहिए, तो यहाँ पे तीन लाख पचास हज़ार से कम आप आय लिखेंगे या तीन लाख पचास हज़ार है। और तहसील दौरान तहसीलदार द्वारा निर्गत प्रमाण पत्र एवं स्वयं स्वयं का प्रमाण पत्र अपलोड करें। आय प्रमाण पत्र की संख्या, आय प्रमाण पत्र जारी होने की तिथि, इनकम सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा और वो भी तहसीलदार द्वारा जारी होना चाहिए। परीक्षा का माध्यम आप कौन सा चुनेंगे, हिंदी चुनेंगे या इंग्लिश चुनेंगे, तो जो भाषा आपको चुनना है चुन सकते हैं। परिवार के सदस्यों की संख्या पूछी जा रही है, यानी भाइयों की संख्या कितनी है, बहनों की संख्या कितनी है, पिता का व्यवसाय क्या है, पिता की योग्यता क्या है, माता का व्यवसाय क्या है, माता की योग्यता क्या है। अंत में आपको घोषणा करनी होगी। मैं घोषणा करता या करती हूँ कि मैंने परीक्षा में सम्मिलित होने से संबंधित पात्रता की शर्तें सावधानीपूर्वक पढ़ी हैं, वे मुझे मान्य हैं और मैं शर्त पूरा कर, करता या करती हूँ। मैं यह भी घोषणा करता हूँ या करती हूँ कि आवेदन पत्र में दिए गए सारे विवरण सूचनाएं सत्य एवं सही हैं और मैंने इन सूचनाओं में कोई तथ्य छुपाया नहीं। यदि कोई विवरण या सूचनाएं असत्य या गलत पाई जाती हैं तो मेरा अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाए, अभ्यर्थी का हस्ताक्षर। तो प्यारे बच्चों, आपको जहाँ भी साइबर कैफ़े पे भरेंगे फॉर्म, आपसे वो हस्ताक्षर लेंगे, उसको अपलोड भी करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आप फॉर्म भरें और आप परीक्षा को उत्तीर्ण करें, मेरी शुभकामनाएं हैं। और आप एक हज़ार रुपये प्रति माह जो छात्रवृत्ति है उसके दावेदार बने। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.